क्या हाल है दोस्तों, जैसा कि आप सबकी तरफ से क्वेरी आ रही थी कि नॉर्मल लैपटॉप से ही वीडियो बनाओ जो गेमिंग लैपटॉप नहीं होते हैं, तो जिन लोगों को भी ऑफिस यूज़ के लिए चाहिए, कॉलेज यूज़ के लिए चाहिए, किसी भी तरह के ऐसे यूज़ के लिए चाहिए जो गेमिंग से रिलेटेड नहीं है, तो उन लोगों के लिए ये लैपटॉप्स मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। तीस हज़ार रुपये से लेकर के सत्तर हज़ार रुपये तक के बढ़िया बढ़िया लैपटॉप मैं इस वीडियो में शामिल करूँगा, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। पूरी की पूरी अमेजन की एनालिसिस करके मैं यहाँ पर आया हूँ, उसी के बाद मैं ये वीडियो आपको बना के दे रहा हूँ। तो जानते हैं एक एक करके सारी चीज़ों के बारे में। तो सबसे पहला जो लैपटॉप मैंने सेलेक्ट किया है ये तीस हज़ार रुपये के नीचे आता है, ये एसएस का vivobook 14। इसके अंदर जो प्रोसेसर लगा हुआ है वो है पेंटियम सिल्वर N5030। इस प्राइस रेंज के आसपास आपको इसी तरह के लैपटॉप मिलते हैं। ये प्रोसेसर अच्छी खासी आपको परफॉर्मेंस निकाल के दे देगा। ब्राउजिंग करनी है, इस तरह का कोई भी काम करना है तो आप आराम से इस लैपटॉप पे कर पाओगे, और अल्टरनेटिव तो है ही नहीं आपके पास। इस प्राइस रेंज में आपको ऐसे ही लैपटॉप मिलते हैं। तो चार जी बी रैम मिलती है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी है। लैपटॉप एकदम ओके है, पूरा बाय करने लायक है, आपको किसी भी तरह का घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए सारे फीचर्स मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ए टू जेड सारी की सारी बढ़िया बढ़िया चीज़ें इस लैपटॉप के अंदर आपको मिलती हैं। जो ओवरऑल लुक है लैपटॉप का वो भी बहुत अच्छा है, काफ़ी स्लिम लैपटॉप है। तो ये जो फीचर्स हैं वो जनरली आपको किसी और कंपनी में नहीं मिलने वाले हैं, ये एसस ही प्रोवाइड कर पाता है इस तरह की चीज़ें। तो I hope आपने ये सारी चीज़ें समझ ली होंगी बहुत अच्छी तरह से। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट लैपटॉप पे। नेक्स्ट लैपटॉप मैंने चूज़ किया है, ये लैपटॉप तीस हज़ार रुपये में आता है। डेल का लैपटॉप है। इंट्रोडक्शन की तो ऑब्वियस सी बात है, ज़रूरी ज़रूरत नहीं है डेल को। तो यहाँ पर ये जो डेल का लैपटॉप है इसके अंदर सेम प्रोसेसर लगा हुआ है, Pentium silver N fifty thirty, four G B RAM है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी है। ओवरऑल जो लैपटॉप है वो काफ़ी अच्छा है। देखिए बेजल इसके काफ़ी कम है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का डिस्प्ले है। ओवरऑल फीचर्स आप देख लीजिए, यहाँ पे मैं सारी चीज़ें आपको दिखा ही रहा हूँ। जिन लोगों का भी झुकाव ब्रांड की तरफ ज़्यादा रहता है, जिन लोगों को लगता है कि नहीं हमें डेल का ही बाय करना है, तो उन लोगों के लिए लैपटॉप है। आप चाहो तो इसे सीधे आंख बंद करके बाय कर सकते हो। यहाँ आ गए मैं एक और नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ। ये है एसएस का vivobook 14 2020 वाला मॉडल है। तो यहाँ पे समझने की बात यह है कि Ryzen three thirty two fifty U processor इसके अंदर मिलता है और इस प्राइस रेंज में आपको इसी तरह का प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो आप चाहो तो इस लैपटॉप को बाय कर सकते हो। इसके जो स्पेसिफिकेशंस हैं, फीचर्स हैं, बहुत अच्छे हैं। लेकिन इसके बाद मैं एक और लैपटॉप आपको दिखाने वाला हूँ जो आपको बाय करना ही चाहिए, क्योंकि उसके अंदर प्रोसेसर इतने कमाल का है ना कि आप उसे डिनाई कर ही नहीं पाओगे। आप सोचोगे कि हम उसे बाय कर ही लें। तो ये लैपटॉप जिन लोगों की प्रेफरेंस रहती है डिज़ाइन के ऊपर, तो वो लोग इस लैपटॉप को ले सकते हैं। लैपटॉप अच्छा है, बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है, तो घबराने की कोई ज़रूरत है नहीं यहाँ पे। नेक्स्ट लैपटॉप जिसकी मैं बात कर रहा हूँ उस लैपटॉप पे अब हम आ चुके हैं। ये है IdeaPad slim 3 Ryzen three thirty five hundred U processor के साथ आता है। दोस्तों ये प्रोसेसर आपको इस प्राइस रेंज में कोई भी और लैपटॉप नहीं दे रहा है, तो आपको एक ही बार में समझ के इस लैपटॉप को बाय कर लेना चाहिए। काफ़ी बेहतरीन लैपटॉप है ये, तो घबराने की कोई ज़रूरत है नहीं। फोर जी बी रैम है, वन टी बी की हार्ड डिस्क है, इसके अंदर एस एस डी भी आप लगा पाओगे आराम से, N V M E S S D डाल सकते हो। तो ओवरऑल ये एक बहुत बेस्ट डील है। ये लैपटॉप आपको पैंतीस हज़ार की रेंज में कोई भी लैपटॉप ले रहे हो, इवन चालीस हज़ार की रेंज में भी ले रहे हो, तो इस लैपटॉप को बाय करने की कोशिश करना, ये सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप मैं बोलूँगा, because इसका प्रोसेसर बहुत अच्छा है और प्रोसेसर को आप फ्यूचर में कभी भी अपग्रेड नहीं कर सकते, तो ये बात अपने दिमाग में आपको बिठा लेनी है। अब हम आ गए हमारे नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ। ये है एचपी का 15 Ryzen 3 प्रोसेसर के साथ आ रहा है ये, और 38 या 39,000 में आ रहा है। तो ये मैंने वैरायटी वैरायटी के लैपटॉप इसलिए डाले हैं ना, क्योंकि लोगों की प्रेफरेंस रहती है कि हमें एचपी का बाय करना है, लेनोवो का बाय करना है, इसका बाय करना है, उसका बाय करना है। यहाँ आप खुद ही देख लो, इसके अंदर एट जी बी रैम है, टू फिफ्टी सिक्स जी बी की एस एस डी है। तो ओवरऑल ये एक बढ़िया लैपटॉप है। इसके अंदर हार्ड डिस्क भी आप डाल पाओगे क्योंकि इसके अंदर जगह होती है। तो ओवरऑल इसे मैं एक बेहतर डील बोलूंगा, आप सीधे सीधे इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं विदाउट एनी डाउट। ये उसका ही 14 इंच वाला मॉडल है, तो जिन लोगों की प्रीफरेंस 14 इंच रहती है तो वो लोग इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। स्पेसिफिकेशन काफ़ी हद तक सेम है, इसके अंदर I three processor लगा हुआ है, तो I three वाला लैपटॉप लीजिए, चाहे आप जो है Ryzen 3 वाला लैपटॉप लीजिए, दोनों आपको सेम सेम परफॉर्मेंस ही देंगे। अब ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है कि आपको इंटेल लेना है या AMD लेना है। अब चलते हैं नेक्स्ट लैपटॉप पे। तो ये जो लैपटॉप है ये एचपी का 15 है, ये 45,000 रुपीज़ के अंदर आपको मिल रहा है। अगर आपको 50,000 के नीचे का कोई भी लैपटॉप लेना है तो आप सबसे पहले इसे बाय करने की कोशिश करिए, क्योंकि ये आपके पैसे भी बचवा रहा है, प्लस वैल्यू बहुत ज़्यादा दे रहा है। इसके अंदर Ryzen 5 4500U processor है। इस प्रोसेसर की स्पेशलिटी है कि 6 कोर 12 थ्रेड वाला ये प्रोसेसर है और आपको कोई भी लैपटॉप इस प्राइस रेंज में 4500U processor नहीं देने वाला। ऊपर से एचपी का ट्रस्ट भी आपके पास है, तो यहाँ पे डाउट करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं। एट जी बी रैम है, two fifty six G B S S D है। एस एस डी पहले से मिलती है, हार्ड डिस्क और लगा सकते हो उसके अंदर, तो वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप कोशिश करना इसी लैपटॉप को बाय करने की, ये यहाँ पे आने वाला बेस्ट लैपटॉप है। अब हम चल रहे हैं नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ। दोस्तों ये जो लैपटॉप है वो आप तब बाय करिएगा जब वो 4500U वाला लैपटॉप आपको ना मिले। जब वो ना मिले तब आप इसे बाय कर सकते हैं, क्योंकि ये उसका मैं डाउनग्रेडेड वर्जन बोलूंगा और ये 14 इंच का लैपटॉप है। तो ऑब्वियसली बात है जिनको 14 इंच लेना होगा वो यही लेंगे, और जिनको 15.6 इंच के साथ कोई प्रॉब्लम नहीं है तो वो वो वाला लैपटॉप बाय करेंगे। वो बाय करो चाहे ये बाय करो, दोनों ही बहुत अच्छे लैपटॉप हैं। बट हाँ, जो परफॉर्मेंस 4500U वाला निकाल के देगा वो ये नहीं निकाल पाएगा। वो ना मिले तब आप इसे बाय करना, अदरवाइज आप इससे सीधे सीधे बाय मत करना। अब यहाँ पे एसएसडी थोड़ी ज़्यादा मिल रही है तो कुछ लोगों को ये लैपटॉप जो है वो काफ़ी लुक्रेटिव लगेगा, तो आप चाहो तो बाय कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट लैपटॉप की बात कर लेते हैं। ये है vivobook ultra 15, 51,000 रुपीज़ के अंदर आ रहा है और ये इस प्राइस रेंज में आने वाला बहुत बेहतरीन लैपटॉप्स में से एक है। तो बहुत अच्छी इसकी क्वालिटी है, बहुत अच्छा दिखता है ये लैपटॉप। तो यहाँ पे फीचर्स आप समझ लीजिए, Ryzen 5 4500U जो मैं आपको बता ही चुका हूँ अभी कैसा प्रोसेसर है, तो इसके अंदर 15.6 इंच का डिस्प्ले है। ओवरऑल एक बेहतर डील मैं इसे बोलूँगा। एट जी बी रैम है, five hundred twelve G B S S D है। देखिए बहुत सारे लोग सिर्फ और सिर्फ स्पेसिफिकेशन के पीछे नहीं जाना चाहते, बहुत सारे लोग लुक के भी पैसे देना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए है ये लैपटॉप। देखिए इसमें फिंगरप्रिंट रीडर भी आपको मिल रहा है, तो काफ़ी बिजनेस लैपटॉप वाले फीचर्स हैं और ये एक बिजनेस लैपटॉप ही है। तो ये एक बेस्ट लैपटॉप की कैटेगरी में आता है, इसीलिए ये इस लिस्ट में शामिल है। इतने सारे लैपटॉप मैंने इसलिए रखे हैं ताकि वैरायटी हो जाए। आप ये बाय करें चाहे वो बाय करें, कोई भी बाय करें, आप सेटिस्फाइड फील करेंगे। नेक्स्ट लैपटॉप की बात कर लेते हैं। यह है एचपी का 14 Ryzen 5 लेटेस्ट 5000 सीरीज के 5500U processor के साथ आता है। इसके अंदर मिलते हैं आपको 6 कोर 12 थ्रेड, परफॉर्मेंस बहुत गजब की है। एट जी बी रैम है, five hundred twelve G B S S SSD है। ओवरऑल इसे मैं एक बहुत बढ़िया डील बोलूँगा। अगर आप एचपी के लैपटॉप के साथ जाना चाहते हैं तो आप इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं, नहीं तो आप एसस के साथ भी रह सकते हैं। देखिए दोनों ही में, दोनों में से ही आप कोई भी चूज़ करेंगे तो आप सेटिस्फाइड फील करेंगे, ऐसा कोई डिससेटिस्फैक्शन वाली कोई चीज़ नहीं है। बाकी आपको इनर सेटिस्फैक्शन अपने हिसाब से लेना पड़ेगा कि आपको कौन सा ब्रांड ज़्यादा अच्छा लगता है। अब यहाँ पे Asus VivoBook Ultra K15, ये और ज़्यादा प्रीमियम लैपटॉप है vivobook 15 के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे 15.6 इंच का डिस्प्ले आपको मिल जाता है। देखिए लैपटॉप जो है ना वो बहुत स्लिम ट्रिम लैपटॉप है। ओवरऑल देखने में आपको बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगेगा, कोई देखेगा तो कहेगा भाई सत्तर अस्सी हज़ार रुपये से कम का लैपटॉप ये नहीं हो सकता। तो यहाँ पे आपको Ryzen 5 5500U processor मिल रहा है, स्टोरेज बहुत अच्छी मिल रही है, एक टीबी का हार्ड डिस्क है, two fifty six G B S S D है, एट जी बी रैम है। तो यहाँ पे जो ये फीचर्स ऑफर कर रहा है ना, स्पीड भी दे रहा है, स्टोरेज भी दे रहा है तगड़ी, तो ऐसे फीचर्स जनरली मिलते नहीं है लैपटॉप्स के अंदर। तो इसके अंदर आपको एम एस ऑफिस भी मिल रहा है। तो ओवरऑल एक बहुत बेहतर डील मैं इसे बोलूँगा। पचपन हज़ार रुपये में फिलहाल ये लैपटॉप आपको मिल रहा है। तो पचपन हज़ार रुपये के आसपास अगर आपको लैपटॉप बाय करना है, देखिए बिल्कुल लेटेस्ट प्रोसेसर है इसके अंदर, तो कमी तो कोई है नहीं, ऊपर से एडिशनल नंबर पैड भी मिल जाता है इसके अंदर आपको, तो फिंगरप्रिंट है। तो ओवरऑल ये एक बिजनेस, प्योर बिजनेस लैपटॉप मैं बोलूँगा। अब नेक्स्ट लैपटॉप पे हम अपने चलते हैं। देखिए ये उस लैपटॉप से मैं थोड़ा डाउनग्रेडेड लैपटॉप बोलूँगा। ऐसा नहीं है कि कुछ क्वालिटी का इशू है या फिर ऐसा कुछ है, बट यहाँ पे डिज़ाइन का थोड़ा सा डिफरेंस होता है। वो काफ़ी प्रीमियम है, अल्ट्रा के फिफ्टीन है वो, और ये वाला जो लैपटॉप है ये है vivobook 15। इसके अंदर सेम प्रोसेसर है 5500U, बट हाँ प्रीमियमनेस वो ज़्यादा आपको फील देगा। ये लैपटॉप फिलहाल 55,000 में मिल रहा है। ये लैपटॉप थोड़ा और सस्ते में भी मिल सकता है बिकॉज ये अपेरियो अवेलेबल नहीं करवा पाया है, इसीलिए इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। मैं आपको यही बोलूँगा कि आप पहले वाला के फिफ्टीन बाय करिए अल्ट्रा वाला, तो वही आपके लिए बेस्ट लैपटॉप रहेगा, आप इसे छोड़िए। नेक्स्ट लैपटॉप यहाँ मैंने सेलेक्ट किया है आइडिया पैड स्लिम 3। देखिए यहाँ पे मैंने इतने सारे लैपटॉप इसीलिए रखे हैं सेम सेम प्रोसेसर वाले, बिकॉज क्योंकि लोगों की प्रेफरेंस होती है कि कभी किसी को एसस बाय करना है, किसी को डेल बाय करना है, किसी को लेनोवो बाय करना है। तो मेरी कोशिश ये है कि आप लोगों को वैरायटी मिल जाए जिससे कि आप सही से चूज़ कर सकें अपने लिए। ये है IdeaPad slim 3 5500U, same processor के साथ आता है, परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया निकालेगा, एट जी बी रैम है, five hundred twelve G B S S D है। तो ओवरऑल एक मैं इसे बेहतरीन लैपटॉप बोलूँगा, आप चाहो तो इसे बाय कर सकते हो। देखिए ज़्यादा कुछ नहीं होता है इन लैपटॉप में बताने के लिए, ये कोई गेमिंग लैपटॉप नहीं है जो यहाँ पे एक्सप्लेन मैं करता रहूँ आपको, वीडियो खामखा लंबा हो जाएगा फिर आप लोग देखोगे नहीं। अब हम आ गए हमारे नेक्स्ट लैपटॉप की तरफ। ये एक लैपटॉप नहीं है बल्कि छड़ी है पूरी तरह से लैपटॉप की। तो मतलब आइडिया पैड स्लिम 5 में आपको बहुत सारे वेरिएंट मिलते हैं अलग अलग तरह के प्रोसेसर्स के साथ, जैसे Ryzen 5 5500U मिल रहा है इसके अंदर, 5700U मिलेगा, Ryzen 7, मतलब बहुत सारे ऐसे लेटेस्ट लेटेस्ट प्रोसेसर का कॉम्बिनेशन रहता है। दो दो तीन तीन हज़ार रुपये के डिफरेंस के साथ में आइडिया पैड स्लिम 5 आपको मिलता रहता है। तो जो जो लोग भी साठ हज़ार रुपये से ऊपर का बजट खर्च कर रहे हैं तो वो लोग इस लैपटॉप का जो है टू जी ग्राफिक कार्ड वाला वेरिएंट बाय कर सकते हैं। तो जिन लोगों को भी डायरेक्ट गेमिंग लैपटॉप बाय नहीं करना है तो वो लोग इस लैपटॉप को बाय करिए। गेमिंग लैपटॉप से आप ज़्यादा सेटिस्फाइड फील करेंगे बिकॉज आपको गेमिंग तो करनी नहीं है, तो आप नॉर्मल लैपटॉप बाय कीजिए, हल्का लैपटॉप बाय कीजिए। बाकी आप वीडियो एडिटिंग या फिर इस तरह का कोई भी काम करना चाहेंगे तो वो भी आराम से ये लैपटॉप आपका करवा देगा। तो ये काफ़ी बढ़िया लैपटॉप है, अगर आप इस लैपटॉप के साथ जाते हो तो यू विल फील सेटिस्फाइड. एक और ये लैपटॉप मैंने सेलेक्ट किया है एसर का स्विफ्ट थ्री। इस लैपटॉप के फीचर जान के आपके होश उड़ जाएंगे। देखिए इसके अंदर एक बहुत ही कमाल का फीचर है, वो अभी आपको बताऊंगा। देखिए प्रोसेसर तो सेम है पहले लैपटॉप्स की तरह, eight G B RAM, five hundred twelve G B S S D. तो बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है ऐसे बताने के लिए इस लैपटॉप के बारे में, बट एक फीचर है बहुत कमाल का है। देखिए इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलती है ना, वो आपको मिलती है 14 इंच की hundred percent S R G B वाली डिस्प्ले। तो जो डिस्प्ले है वो 300 निट्स की है। तो नॉर्मल लैपटॉप्स में इस तरह के निट्स की डिस्प्ले जल्दी मिलती नहीं है और ऊपर से यहाँ पे आपको hundred percent S R G B colour gamut वाली डिस्प्ले मिल रही है, तो बहुत ज़्यादा क्रिस्पर एक्सपीरियंस मिलेगा आपको। और फोटोशॉप या फिर किसी भी तरह का इस तरह का कोई भी काम करना चाहते हो तो आप कलर एक्यूरेसी वाला पूरा काम इस लैपटॉप पे कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको कलर रिप्रोडक्शन बहुत अच्छा करके देगा। ओवरऑल बैटरी लाइफ भी आपको इस लैपटॉप में काफ़ी अच्छी मिलेगी। तो ये लैपटॉप आपको नहीं छोड़ना चाहिए। अगर आपका बजट जो है सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ का है तब आपको ज़रूर जाना चाहिए इस लैपटॉप के साथ। बाकी अगर आप पैसा बचाना चाहते हैं तो आप नीचे के लैपटॉप्स के साथ भी रह सकते हैं। अभी आइडिया पैड के ही वो वाले वेरिएंट शुरू हो गए हैं जो मैं आपको बता रहा था। देखिए यहाँ पे ये जो लैपटॉप है ना, ये आई फाइव प्रोसेसर के साथ आ रहा है, बट इसमें आई फाइव के साथ साथ आपको मिल जाती है सिक्सटीन जी बी की रैम और फाइव हंड्रेड ट्वेल्व जी बी की एस एस डी। तो यहाँ पे कभी यही सेम आइडिया पैड स्लिम 5 में ही कभी आपको रैम बढ़ा के दे दी जाएगी, कभी आपको प्रोसेसर बढ़िया दे दिया जाएगा, कभी एसएसडी बढ़ा के दे दी जाएगी और दो दो तीन तीन हज़ार रुपये का डिफरेंस आता रहता है। सारे अच्छे अच्छे वेरिएंट्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिस्ट करके दे दूंगा, जो भी बढ़िया बढ़िया बाय करने के लायक हैं तो वो आप वहाँ देख लीजिएगा, क्योंकि प्राइस कंटिन्यूसली चेंज हो रहे हैं। तो यहाँ पे जो है हर चीज़ जो है वीडियो में नहीं बताना पॉसिबल होता है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डिस्क्रिप्शन से ही आपको सही से पता चलेंगी। तो यहाँ पे ये एम एक्स फोर फिफ्टी वाले वेरिएंट आने शुरू हो गए हैं आइडिया पैड स्लिम 5 के। तो यहाँ पे एम एक्स फोर फिफ्टी यानी कि to G B graphic card के साथ में आप लैपटॉप बाय कर सकते हैं। जिनको गेमिंग लैपटॉप बाय नहीं करना है वो लोग इस तरह के लैपटॉप बाय कर सकते हैं, उनको किसी भी तरह का डिसअपॉइंटमेंट फील नहीं होगा। लेकिन हाँ, अगर आप जो है गेमिंग करना चाहते हैं, गेमिंग आपकी प्रेफरेंस है, तो आप गेमिंग लैपटॉप ही बाय कीजिए, तो फिर इस तरह के लैपटॉप बाय करने की आपको ज़रूरत नहीं है। इसका एक और हायर वेरिएंट भी आता है जिसके अंदर sixteen G B RAM, five hundred twelve G B की एस एस डी मिलती है, तो वो भी आप बाय कर सकते हो। उसका प्राइस है सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज़। तो M X four fifty graphic card के साथ ही आ रहा है ये लैपटॉप और इसके फीचर्स उस वाले से और बेटर हैं। तो यहाँ पे आपकी पर्सनल प्रेफरेंस है कि अब आपको कौन सा बाय करना है, कौन सा बाय नहीं करना है। देखिए मैंने आपको सारे ही लैपटॉप्स के बारे में अच्छी तरह से बता दिया है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं किसी भी लैपटॉप को बाय करने में, डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, वहां आपको काफ़ी सारे लिंक मिलेंगे, आपको लैपटॉप ढूंढने में बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आएगी। बहुत अच्छी तरह से मैंने सॉर्ट करके रखे हैं। फिर भी कोई दिक्कत आ रही है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता दीजिए, कोई सजेशन देना चाहते हैं वो बता दीजिए। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। इसी तरह के वीडियोस के लिए आप बने रहिए हमारे चैनल पे। आगे आगे मैं आपको काफ़ी सारी अपडेट्स देने वाला हूँ अपने अलग अलग तरह के वीडियो से। मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में बड़े टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।